Brought to you by KuKu FM. Download the app now.
नमस्कार, मेरा नाम है निखिल और आप देख रहे हैं तारीख, जिसमें हम सुनाते हैं उस तारीख से जुड़ी भारत की ऐतिहासिक कहानियाँ। और आज है 16 सितंबर, तो 16 सितंबर की कहानी। आज की तारीख का संबंध है भारत के अब तक के सबसे बड़े एयर rescue operation से, दुनिया के सबसे बड़े एयर rescue operation से भी कह सकते हैं। ये rescue operation अपना नाम Guinness book of world record में दर्ज करवा चुकने के बावजूद एक एपिक स्टोरी का छोटा सा सब प्लॉट है। तो चलिए इस बचाव अभियान के बहाने मेन प्लॉट यानी इराक़ कुवैत युद्ध की दास्तां भी जानते चलते हैं। 1980 के दशक की बात है। ईरान से लंबे वक्त तक चले युद्ध के बाद इराक़ कर्ज में बुरी तरह से डूब गया। उस पर सबसे ज्यादा कर्ज था सऊदी अरब और कुवैत का। इराक़ दोनों मुल्कों पर कर्ज माफी का दबाव बना रहा था, मांग कर रहा था, दबाव बना रहा था, दोनों कह सकते हैं। यहां से शुरू हुआ इराक़ कुवैत विवाद। इस विवाद में कुवैती क्षेत्र पर इराक़ की दावे भी शामिल थे। इराक़ ने कुवैत पर तेल कीमतों में मंदी लाने का आरोप भी लगा दिया, जो कि एक हद तक के सही था, क्योंकि यूएई और कुवैत के तेल के ओवर प्रोडक्शन के चलते उस दौरान तेल के दाम 18 डॉलर प्रति बैरल से गिर के 10 डॉलर प्रति बैरल हो गए थे, जिसकी वजह से इराक़ को एक ही साल में 7 बिलियन डॉलर्स का नुकसान हुआ था। इराक़ के तब के राष्ट्रपति सद्दाम हुसैन ने इसे इराक़ के खिलाफ कुवैत का आर्थिक युद्ध बताया। सद्दाम का मानना था कि गल्फ में एक इराक़ विरोधी साजिश डेवलप हो रही है, क्योंकि कुवैत ने ईरान के साथ बातचीत करनी शुरू कर दी थी। ये जहां भी तानाशाह होते हैं उन्हें यही लगता है कि उनके खिलाफ साजिश हो रही है। खैर, इराक़ का एक दूसरा प्रतिद्वंदी देश भी था सीरिया, जो इजिप्ट के टूर कर रहा था। जुलाई 1990 में ही सद्दाम की सरकार ने अरब लीग के सामने अपनी संयुक्त आपत्तियां रखी, कहा कि कुवैत अभी भी रुमैला तेल क्षेत्र का उपयोग कर रहा है, जिससे हर साल इराक़ को करोड़ों डॉलर्स का घाटा हो रहा है। इराक़ ने यह भी कहा कि ऐसे में जो पैसा संयुक्त अरब अमीरात और कुवैत की तरफ से दिया गया है उससे कर्ज कहा नहीं जा सकता, क्योंकि एक तरफ आप पैसा दे रहे हो, दूसरी तरफ आप हमारे इलाके से तेल निकाल रहे हो, जो इराक़ का दावा था, या फिर आप ऐसी पॉलिसीज लागू कर रहे हो जिससे हमारे तेल का हमें कम दाम मिलता है।
स्वामी विवेकानंद जी के प्रेरक विचार या आचार्य चाणक्य के बेहतरीन सबक या फिर महात्मा गांधी की अनमोल सीख, सब कुछ अवेलेबल है KuKu Fm पर, वो भी हिंदी में। और तो और Lallantop के दर्शकों के लिए स्पेशल डिस्काउंट। अभी डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक पर जाएं और सुनें जो मन चाहे।
अरब लीग की वार्ता में यह तय हुआ कि रुमैला ऑयल फील्ड्स में इराक़ का 10 बिलियन डॉलर का नुकसान हुआ है और इतने की ही मांग इराक़ ने की भी थी। बदले में कुवैत ने देने की बात की सिर्फ 500 मिलियन डॉलर। इराक़ ने यह पेशकश ठुकरा दी और सद्दाम हुसैन ने कुवैत पर हमला कर दिया। 2 अगस्त 1990 को कुवैत सिटी में इराक़ की तरफ से बमबारी शुरू कर दी गई। उस वक्त इराक़ के पास दुनिया की चौथी सबसे बड़ी आर्मी थी। युद्ध के बाद ज़्यादातर कुवैती सेना या तो इराकी रिपब्लिकन गार्ड द्वारा ख़त्म कर दी गई थी या सऊदी अरब भाग गई।
इस पूरे युद्ध के दौरान भारत ने आधिकारिक रूप से इराकी हमले की कभी निंदा की नहीं। तो क्या भारत इराक के कुछ एक मित्रों में से एक था? पूरी तरह से ऐसा नहीं कहा जा सकता। तब के इंडियन एम्बेसडर के पी फाबिया ने बताया था कि भारत ने दो कारणों से इस हमले की निंदा नहीं की। पहला, हमें इंडियंस की जान की फिक्र थी जो कुवैत में रह रहे थे, मिडल ईस्ट में बाकी जगह भी। दूसरा, उन्हें सुरक्षित निकालने का सोल्यूशन ढूंढना था, क्योंकि कुवैत पे तो हो गया था कब्जा, वहां जो लोग रह रहे हैं उन्हें तो आपको निकालना ही है, इसीलिए पहले एकदम से आलोचना के फेर में पड़े नहीं। कुवैत के इराक के आगे घुटने टेकने के चलते करीब एक लाख सत्तर हजार भारतीय कुवैत में बुरी हालत में फंस गए। भारतीयों को सुरक्षित निकालने के लिए तब के विदेश मंत्री आई के गुजराल इराक में सद्दाम हुसैन से मिलने पहुंचे। सद्दाम ने सरकार को भारतीयों के rescue operation करने की इजाजत दी। शुरुआत में बच्चे और महिलाएं और बुजुर्गों को निकालने के लिए मिलिट्री एयरक्राफ्ट्स की मदद ली गई, लेकिन बाद में भारत की कमर्शियल एयरलाइंस को इसमें शामिल किया गया। इंडियन एयरलाइंस ने 13 अगस्त से लेकर 11 अक्टूबर 1990 तक, यानी कुल उनसठ दिन तक 500 से ज़्यादा फ्लाइट्स की सहायता से दुनिया का सबसे बड़ा एयर rescue किया था, जो आज भी एक रिकॉर्ड है। कुवैत से इंडियंस को निकालना आसान काम नहीं था। लोग अपनी ज़िंदगी भर की कमाई छोड़कर भारत नहीं आना चाहते थे। वे उस समय वहाँ की खतरनाक स्थितियों को नज़रअंदाज करते रहे और उसी हालत में कई लोग कंटिन्यू भी करना चाहते थे कि हम रह लेंगे। दस हज़ार के आसपास भारतीय तो rescue के बाद भी नहीं आए। साथ ही rescue operation यदि कुवैत से चलाया जाता तो इसमें खतरा था, क्योंकि कुवैत सद्दाम के कब्जे में था और हालात नाजुक। इसीलिए भारतीयों को एक दूसरे देश यानी जॉर्डन के अमान एयरपोर्ट आने को कहा गया। कुवैत के अलग-अलग हिस्सों से आए दिन कई दिनों तक अमान के स्कूलों और बिल्डिंग्स में आए भारतीय रुके रहे। The better India को केपी फेबियन बताते हैं कि इस बीच एक और समस्या चल रही थी। एयर इंडिया का एक चालक दल कुवैत में फंसा हुआ था जो पहले उड़ान भर चुका था। एयर इंडिया के पायलट्स और कर्मचारियों ने चेतावनी दी कि जब तक हम उस चालक दल को बाहर नहीं निकालेंगे बाकी उड़ानें भी रोक दी जा सकती हैं। खतरा वाकई गंभीर था। तब यह निर्णय लिया गया कि विदेश मंत्री बगदाद और कुवैत जाएंगे बारी-बारी से और हमारे नागरिकों के वापस आने की तत्काल व्यवस्था करेंगे, इंक्लूडिंग जो एयर इंडिया का क्रू वहां पे फंसा हुआ था। कुवैत में एक पाकिस्तानी एयरलाइन का क्रू भी फंसा हुआ था जो चाहता था कि भारतीय विमानों से उन्हें भी कुवैत से बाहर निकाल लिया जाए। ऐसे में मानवीय आधार पर भारतीय अधिकारी सहमत हुए और उन्हें भी भारतीय विमानों में जगह दी गई। 14 अगस्त 1990 को शुरू हुआ ये rescue operation लगभग दो महीने तक जारी रहा और 11 अक्टूबर को ऐतिहासिक सफलता के साथ खत्म हुआ। 15 सितंबर 1990 को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अध्यक्ष को 18 अलग-अलग लेटर्स लिखे गए अलग-अलग देशों ने।
ये देश थे, एक सूची हम पढ़ देते हैं, France, Italy, Canada, Denmark, Germany, Belgium, Finland, Austria, Hungary, Spain, Netherlands, Greece, Ireland, Sweden, Norway, पुर्तगाल, ऑस्ट्रेलिया और लग्जमबर्ग। बेसिकली वेस्टर्न यूरोप और वो देश जिनको आप वेस्ट में गिनते हो। इन सभी देशों ने सुरक्षा परिषद से इराक और कुवैत के हालात पर एक आपात बैठक बुलाने की मांग की, जिसके बाद 16 सितंबर 1990 को, यानी आज ही के दिन, सुरक्षा परिषद की 2940वीं बैठक हुई। इसमें सभी 18 लेटर्स को शामिल किया गया। इस मीटिंग में सुरक्षा परिषद ने फैसला सुनाते हुए कहा कि इराक ने अंतर्राष्ट्रीय नियमों का उल्लंघन किया है। साथ ही आदेश दिया कि किसी भी अन्य देश के नागरिक और डिप्लोमेट्स को कुवैत से बाहर निकालने के ऑपरेशंस में इराक सरकार कोई दखल नहीं देगी, न कोई अड़चन पैदा करेगी। इससे भारत का जो rescue operation चल रहा था उसमें भी तेजी आनी शुरू हुई। अक्षय कुमार अभिनीत एयरलिफ्ट में कहानी भले ही कुवैत के इस ऑपरेशन की रखी गई हो, लेकिन अक्षय कुमार ने जिस रंजीत कात्याल नाम के शख्स का किरदार निभाया है वो पूरी तरह से काल्पनिक है। फिल्म इस rescue में रंजीत की बड़ी भूमिका बताई जाती है। एयरलिफ्ट की रिलीज के बाद रंजीत कात्याल नाम के किरदार की हकीकत पर भारतीय और विदेशी न्यूज मीडिया में इस पर खूब बहस हुई कि क्या ऐसा कोई शख्स कुवैत में था भी। तमाम पत्रकारों ने rescue operation से जुड़े वायुसेना के अधिकारियों से लेकर उस वक्त कुवैत में रह रहे भारतीय नागरिकों तक, डिप्लोमेट्स वगैरह सबसे बात की। सबने एक सुर में कहा कि उनकी जानकारी में रंजीत कात्याल या उस तरह का कोई आदमी नहीं था जिसने rescue मदद की और चाहे जिसकी फिक्शनल नाम के साथ में कहानी चला दी गई, ऐसा कोई व्यक्ति ही नहीं था। फिर भी एक इंटरव्यू में अक्षय ने रंजीत के कैरेक्टर को हकीकत बता दिया था और फिल्म से जुड़े लोगों ने यहां तक दावा किया था कि तत्कालीन विदेश मंत्री आई के गुजराल और इराकी राष्ट्रपति सद्दाम हुसैन की मुलाकात व्यवसायी रंजीत कात्याल ने कराई थी। लेकिन दैनिक भास्कर की खबर के मुताबिक फेबियान ऐसी किसी भी व्यक्ति की मौजूदगी से इनकार करते हैं। फेबियान तत्कालीन विदेश मंत्री गुजराल के साथ कुवैत पहुंचे थे। विदेश मंत्रालय में अतिरिक्त सचिव आईपी खोसला भी फेबियान की बात का समर्थन करते हैं। लंबे समय से एयर इंडिया से जुड़े रहे जितेंद्र भार्गव भी ऐसे किसी व्यक्ति की मौजूदगी से इनकार ही करते हैं। 35 साल कुवैत में रहे पत्रकार जावेद अहमद ने हिंदी अखबार अमर उजाला को भी बताया है, ऐसा कोई आदमी नहीं है जिसने बड़े पैमाने पर लोगों की मदद की। ये फिल्म एक झूठ पर आधारित है और उसका हकीकत से कोई संबंध नहीं है। फिल्म में दसमान पैलेस की बात की गई, लेकिन दसमान पैलेस में उस वक्त कुछ था ही नहीं। कुवैत के अमीर वहां से चले गए थे, शायद ही कोई बचा हो। मैं उस वक्त वहां मौजूद था, सारा दिन वहां सड़कों पर घूमता रहता था। एयर इंडिया के पूर्व एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर जितेंद्र भार्गव ने गिनीज के संपादक को बाद में एक लेटर पोस्ट किया और पूछा कि किसी सिविल एयरलाइन द्वारा rescue का कोई रिकॉर्ड मौजूद है या नहीं। भार्गव बताते हैं कि पंद्रह दिन बाद गिनीज संपादक ने जवाब दिया कि उनकी किताबों में इसका कोई रिकॉर्ड नहीं है। इस बीच एयर इंडिया, इंडियन एयरलाइंस और भारतीय वायुसेना के विमानों से rescue operation तेजी से जारी रहा। भार्गव बताते हैं कि rescue operation पूरा होने के बाद उन्होंने गिनीज को एक डिटेल लेटर भेजा जिसमें यात्रियों की कुल संख्या, संचालित उड़ानें, पूरे ऑपरेशंस का टाइम आदि सब कुछ बताया गया था विस्तार से। गिनीज ने इस रिकॉर्ड को स्वीकार किया और एक लेटर भेज के विधिवत सूचना भी दी। कुछ महीनों बाद ही Guinness book of world records के नए एडिशन में इस रिकॉर्ड को एयर इंडिया की उपलब्धियों के साथ विधिवत तरीके से सूचीबद्ध कर दिया गया। इराकी तानाशाह सद्दाम हुसैन के हमले के जवाब में अमेरिका समेत 38 देश उसके खिलाफ हुए। अमेरिका ने 16 जनवरी उन्नीस सौ इक्यानवे को इराक के खिलाफ ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म की शुरुआत की। इस जंग को गल्फ़ वॉर के नाम से जाना जाता है। 200 से ज्यादा दिनों तक कुवैत पर कब्जे के बाद 26 फरवरी उन्नीस सौ इक्यानवे को इराकी फौज को देश छोड़ना पड़ा। कुवैत जब इराक ने संयुक्त राष्ट्र के सभी 12 प्रस्तावों को मान लिया तो दो दिन बाद राष्ट्रपति बुश ने युद्ध विराम की घोषणा की। युद्ध विराम की दो शर्तें थी। पहली ये कि लड़ाई में पकड़े गए अमेरिका और सभी सहयोगी देशों के सैनिकों को वापस किया जाए। दूसरा, इराक के कुवैत पर सभी दावे खत्म हो। युद्ध जैसी त्रासदियां रचते हैं उनमें जिंदगी का मोल बहुत कम हो जाता है। भारत से जो लोग कुवैत गए थे उनमें से सभी साधन संपन्न नहीं थे। कई लोग बहुत छोटे-मोटे काम करते थे, ड्राइवर्स थे, दूसरे काम। जब वो घिर गए तो उन्हें मदद की ज़रूरत थी और वो देकर सरकार ने उस विचार की लाज रखी जिसे हम भारत कहते हैं, भारत मानते हैं। एक देश जिससे आप कितने भी दूर चले जाएं वो आपसे दूर नहीं जाएगा और उसमें आपके लिए हमेशा जगह रहेगी। वो आपको सात समंदर पार से भी घर ले आएगा, चाहे चारों तरफ युद्ध चल रहा हो भीषण। अंत में यहूदियों की एक धार्मिक पुस्तक का कोट इस पूरे rescue operation पर जो सटीक बैठता है उसको आपसे शेयर करते हैं। यदि कोई एक जीवन बचाता है तो वो पूरी मानवता को बचा लेता है। और यहाँ यानी कि इस rescue operation में डेढ़ लाख से ज़्यादा जीवन बचा लिए गए थे। तारीख़ के आज के एपिसोड में सिर्फ इतना ही। आपसे मुलाकात होगी तारीख़ के अगले एपिसोड में। तारीख़ के इस एपिसोड को लिखा था हमारे साथी दर्पण ने और कैमरे पर इस रिकॉर्ड किया था हमारे साथी मोहन ने। देखते रहिए The Lallantop.